आप हेलो गाइस आज की वीडियो है वो कॉलेज इस्टुएंट्स हो गए और जो फस्ट तु टुल तक स्टुएंट्स वह एप्लाइब कर सकते हैं स्कॉलर्शिप के लिए ठीक है तो यह कोलेज इस्टुएंट्स चाहे आप दीव से हो चाहे आप किसी प्राइवेट स्कॉलर्शिप में कितना आपको पैसा मिलेगा मतलब कितनी कइस लोग स्कॉलर्शिप है और किनके करी स्टुएंट्स के लिए सब्सक्राइब को भी अब्सक्राइब करते हो इसना है इसक्राइबेंट्रेंट्स हैं अbundal भी हम तो अब बदेने थिफ्द्स प्रयों हो diffusions स्वाइशन क्राइसिस स्वाइश जो मतलब जैसे लाज कोरोना क्राइस था तो उसके लिए भी जिनकी फैमिली पड़ा नहीं सकती है उनके लिए क्योंकि जायदा तर जो उन्हीं जायदा तर इसकोलर्शिप देने का परियास के जाया गए इसमें लिखा भी में पढ़के बता भी देता हूं देखो नीचे थोड़ा सा स्क्रोल कर देता हूं यहां पर आते हो यहां पर स्कॉलर्शिप प्रोग्राम एक बच्चों के लिए और एक पोस्ट बच्चों के लिए तो मैं यूजी कोर्स की पहले बता देता हूं तो यहां पर मैं एक चीज यहां पर देख लेता हूं करने चाहिए या बिये होना चाहिए या तो आप पर पास यह बिकॉम कर रहे होने चाहिए अब नहीं है कि आपका हो अभी आपका मतलब इस्टडी कर रहे हो यह यह प्रोफेशनल कोर्स के भी है वगेर हो गई सब्सक्राइब करते हैं जैसे काफी कोर्स में चले आते हैं इंजीरिंग के अब मैं यहां तीसरा पर सकते हैं आपके बात करोड़ी के अब सब्सक्राइब में तो आपकी जो लास्ट एक्जाम है फट्रीजनल में पास्चेशन ओम सब्सक्राइब सकते हैं तो आपकी जो यह सब्सक्राइब यह चाहिए वाज़ू को अगर आप फ़स्टेर को अभी आपका फ़स्टेर चल लाए तो आपको देखो क्लास्ट वैल्थी माना जाएगा एन्वल फैमिली इंकम आपकी जो है वह लेस्ट देन होनी चाहिए ठाइलाक से कम होनी चाहिए एन्वल मैं बोला हूं तो कहीं तो यहां पर जो प्रीफरें पैरंट्स की डियाथ हो गई ठीक है तो उनके लिए भी है जिनकी फैमिली में कोई नहीं है ठीक है ममी पापा नहीं के तो उन्हें जादा यह प्रीफरेंस दी है ठीक है तो यहां पे यहां पर है जाए और गया एडुरिंग डाप्ष्ट थ्री एर ड्यू टीविश्ट अर बिरिंग दा कोस्ट ऑफ एजूकेशन और एट रिस्क ऑफ ड्रोपिंग ओट ठीक है तो इन उन बच्चों के लिए जो प्रीफरेंश जाज तर उनी बच्चों के लिए दी जाएगी एक चीज़ और मैं बता दू चिल्डरन ओफ इंप्लोईज ऑफ एफडीस की बेंग एंड अगर आप देखो अगर आपके पैरेंट्स काम करते हैं तो आप एप्लाइन नहीं कर सकते हैं और यह जो है इंडियन इस्ट्रेंट से एप्लाइज कर सकते हैं बेनिफिट आपको देखो क्या है मैंने आप लोग को बताया था डिप्लोमा जो बच्चे भी कर रहे हैं 10-12 के जिनने 30,000 रुपे दिये जाएंगे तो यह आप को अपना को चैक आउट कर लेना कि जनरल कोर्स कर सकते हो डोकोमेंट आपको क्या चाहिए पासपोर्ट साइस फोटोग्राफ आप क्यों नी चाहिए प्रीवियस मार्क शीट 2021 एंड टू क्यों चाहिए ठीक है कि लास यह नहीं चाहिए ठीक है इन कैस देखो आपको रिजल्ट भी आगे हो जो थर्ड यह के उनका सेंड यह का रिजल्ट आ चुका होगा और जो सेंड यह में अभी इस साल है उनका फिर्ट यह का रिजल्ट लगाना है ठीक है in case you don't have a mark sheet for the 2021 session ठीक है 2021 और 22 session प्लीज आप उससे पहले की माक्षीट भी अपलोड कर सकते हो अगर आप पे 2021 की कोपी नहीं है माक्षीट नहीं है ठीक है आइडेंटिटी प्रूफ चाहिए आपका आइडेंटिटी प्रूफ में आपको होना चाहिए अधार काड होने यह वोटर आइडी यह ड्राइविंग लेसन ज सब्सक्राइब यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर मतलब यह नहीं है कि जो जिसकी प्रूफ के लिए मांगा जा रहा है जिनकी यह रूप होगी तो उन्हें 10,000 दिये जाएंगे तो यह भी है और एडिमिशन ओफ लेटर इंस्टिट्यूट आपको होना चाहि इस प्रोफ होनी चाहिए तो या प्रोफ अपको पैसे मिलेंगे यह प्रींख होना चाहिए आपको जोTy पंचने अगर आप गाउं से ब्लोंग करते हो इंकम प्रूफ होना चाहिए तो आपको सब्सक्राइब से यह फिर तहसिल्दार से बनावा होना चाहिए इन में से तीन एक ही चाहिए और प्रूफ और फैमिली परसनल यहां पर परसनल क्राइसिस देखो अगर आपके कोई परस सब्सक्राइब नहीं है लेकिन अगर आप लगाते हो तो इससे बेनिफिट ही होगा कि HDFC जो इसकोलर्शिप प्रोवाइड करेंगी उन्हें पता चल जाएगा क्योंकि यहां पर डाया तो यहां पर देखो बेक आने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है मैं एक चीज ब सब्सक्राइब यहां पर आना है वेबसाइड है एक बार में बता जाएता हूं यह स्क्रीन पर मेरे शो भी होगी होगी है जिसमें स्पैलिंग में बोला कि भी यू डबल डी वाई फोर एस्टी यूडी वाई डोट कॉम टिक हैं जब इस पर आओगे तो आपको होम पर किल एक क्लिक करना इस्कुलर्शिप में आप देखना कौन कों से कुलर्शिप और देखो यह स्कूलर्शिप आप किलिक करो है तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां ग्लास और अगर आप और अगर आप देखो यहां पर क्या नाम है क्या नाम है अगर आप रिजूशन कर रहे हो तो यहां अपना नाम और यहां अपने यहां पर किसी कर नाम होता है तो कुमारी भी फिल घर सकती हो ठीक है अपने देना वैलिड इमेल आइडी होनी चाहिए आपकी पासवर्ड आप इस्ट्रोंग क्रेट करना जब आप सब कर लिए तो तो उसके बाद बेक आजाना तो फिर से यहां पर क्या करना एपलाई नाव क्लिक करता हूं यहां में गूगल अपनी इमेल आइडी से रेइस्टर कर रहा मैंने तो जब मैं यहां पर लोगिन करता हूं तो है इस तरीके से लिखाएगा यू है सक्सेस्फुल लोगिन ओके कर दूंग अब देखो यहां में जब लोगिन करता हूं तो यहां पर तो यहां eligibility चेक करता है यह बहुत अच्छा पोटल है यह चीज मैंने देखी है यहां पर सबसे पहले इस अप्लाइब करने से पहले स्कॉलर्शिप मतलब देख लेता आप eligible हो यह नहीं स्कॉलर्शिप के लिए तो यहां में किलिक करूँ हैं यहां कर रहे हो यह पूछ रहा और आपकी इंकम कितनी है नहीं तो अगर आपकी कम नहीं तो नहीं तो नहीं कर देता हो अगर आप for this scholarship kindly proceed to fill the application form and upload mandatory documents for the deadline before the deadline तो डेडलाइन इसकी 15 अक्तूबर 15 अक्तूबर से पहले आप लोगों को फिल करने मैं continue कर दूंगा अब जब यहां आप continue पर किलिक करते हैं तो यहां कि मेरा पर्मनेंट एड्रेस पूछे घ्रेस में अड्रेस लाइन दे दुमा इस्टेट मेरा कौन सा में दिल्ली विहार ली कहां से हो तो मैं दिल्ली से प्लम करता हूं तो मैं यह सिटी और पूछे आप सिटी आप की पिन पिन कोड मेरा समय यह जो ने पिन कोड 1194 में फिल कर दूँआ है अभी हमें अब यहां आपको कुछ नहीं करना नीचे स्क्रोल करना डरेक्ट कि अब मैं डेरेट नीचे स्क्रोल करूं यहां पर आपको छे उप्षेंस हो गए पिलस एजुकेशन डिटियल आपको फिल करनी है कि लास ट्वेल्थ की अपनी डिटियल बतानी देखो कि लास ट्वेल्थ की डिटियल आप फिल कर देना माक्षिट वगेरा ग्रेजुएशन क the refusal science कर रहो है जो भी आपकी डिग्री बता देना कोरस की डूरेशं बता देना कोरस की डूरेशं कितनी है मैरी यार्य कॉर्स 3% है ठीक है डीट विमिप्षमा नहीं कर रहा हूं मैं मी ऊंनर्स कर रहा हूं में करें देख लुँआं अब गाइस अगर आपको यहां कोर्स नहीं है तो यहां अदर पर किलिक कर सकते हो में अपना कोर्स का नाम दिदेना मेरा बी और पॉलिंटिकल साइंस है जो भी आप बता देना पॉलिंटिकल साइंस है तो यहां पॉलिटिकल साइंस कौन साथ थाडियर में हूं अभी अभी इंस्टिट्यूशन टाइप पुट है गौवर्मेंट है गौवर्मेंट टेड़ी यह प्राइवेट इन तीनों का मतलब क्या है देखो कुछ को जो होते हैं जो प्राइवेट प्लस गौवर्मेंट दोन है मा तो यहां पर और यहां देखो मेरी डूले इसन कोर्स की तीन साले से मेरा संट्र ख़र से चला है और इस्टेट मेरा पूछे का तो इस्टेट में दEलीлем आठीक है आप जहां B लोगा habe di county अवर्प Crash freaking देको है तो मेरी परथी जीइच तो तो साउथ दिल्ली है यहां नेम ओफ इंस्टिटूशन बता देना यहां मेरा नेम ओफ इंस्टिटूशन आगे देश बंदू को आपको आपको आपका जो भी कोलेज नहीं में वह फिल करना टोटल आप देखो टोटल एन्वल फी अकेडमी किया दोजर बाइस तेस के कितनी आपको यहीं इसी हिसाब से मिलेगा तो मेरे जो फीस थी वह 11,000 एक रुपया थी 11,000 यह फिल करना कंपल्स रही है एक रुपा भी कहीं आप सोचे नहीं भाई यह 11,000 एक रुपय में पासिंगर आपको पासिंगर में आपको यहां देखो कुछ नहीं कर सेलेट करना पासिंगर आपको सेलेट करना है 2023 2023 में पास आउट होंगा मैं तो यहां पर सेफ करके क्लोज कर देना सेफ करके क्लोज करना यह भी याद रखना डारेट करोगे क्लोज तो आपको क्लोज ही हो जागा पूरा फ प्लिज एंटर जिरो एड फैमिली कर नाम नमबर क्या रिलेशन और पैरेंट से मदर जो भी बता देना स्लेक्ट ऑक्यूक्या काम करते हैं ठीक है वह बता देना अप गाइस यहां पर देखो डॉक़्मेंट पाप किलिक कर देना डॉक्मेंट डाउनवाट कर लेना आपको ब तो आपको बता देगा कौन-कौन से रिक्वाइड डॉकॉमेंट है तो आप वो फिल कर लेना और अराम से अच्छे से फिल करना यह भी याद रखो और यह प्लीज में मिणिमम देखो प्लीज एंध मिनिमम्-कव वेस्ञ अपको देáticas बैंगे यहिवाद मhuman को फैमली और अपने ब्रो कर दो ट्रिफ्रेंस एक नीचा तो रिफ्रेंस के बाद बैंक डिटेल यह डिटेल करके अपने अपने दे सकते विखने का नाम और आप एकम सकते हो चिकना सब्सक्राइब किसी तरह मतलब डिसेबल हो किसी तरह से तुम ही इए भीवोलि यह पाउन ऐस मिन hazel ऐस così से सब्सिघ्यास मैं उतलेइक कले आपको बता है इस पिलिटी करतेगी उतला के इत देखो डेठ ओर अरनिंग फैमिली मेंबर देखो होता है अभी को रोना में कपी बैद करोना में काफी डेट हुई शी तो उनकी वह से या जो विद्धनेस लोस इन फैमली और एक्समेट ल ट्रीटमेंट तो जो मैडिगल ट्रीटमेंट होगा आपके किसी इक फैमिली में तो आप कर सकते हो नहीं है कुछ तो एने कर देना डिरेटली इस्टुएंट रिलेशन्शिप विद फैमिली मेंबर वू इस फैसिंग क्राइज वाग डिक्रीज तो यहां कौन डिक्रीज वह कर रहा है तो लिख देना यहरोफ राइस आपका कब था तो बता देना देखो 2020-2021 सब्सक्राइब किस्ता और कोज ऑफ डेट क्या था नेचुरल है एक्सिडेंट है कोविड-19 अगर आपके किसी फैमली मेंबर की देट हुई है यह कुछ भी हुआ है तो यहां आप सब सेलेक्ट करके सब फिल करके यहां पर बाइसमिटिंग पर यह यह टिक यह भी टिक और यह टिक और यह टिक करके हैं प्रिवू करके आप फाइनल समिट कर देना जब फाइनल समिट कर दो उसके बाद आपको रिजल्ट आ जाएगा जैनवरी फरवरी तक आपको पैमेंट आ जाती है एक चीज़ में बता दो इसकोलर्शिप में एक नॉर्मल इस्ट्वेंट मत अ बांगेगा तो आप फिल कर दो बाकी आप लोग के क्वेरी है तो मुझसे फ्रीली इंस्टाग्राम पर पूस्ट तो इंस्टाग्राम को लिंक मैंने डिस्केशन में दे रखाए ठीक है